Good morning all of you. कैसे हो बच्चों आप सब? बच्चों आज हम करेंगे आपकी मैथ की बुक में एक्सरसाइज 10.2। लास्ट वीडियो में हमने की थी 10.1। इसमें हमने मिनट्स को सेकंड में कन्वर्ट करना सीखा था और आवर्स को मिनट में। आगे देखो एक्सरसाइज 10.2 में क्या है। Convert the following time into 24 hour clock time. इसमें कुछ टाइम दिया गया है हमें ए एम और पी एम में। इसको कन्वर्ट करना है 24 आवर क्लॉक टाइम में। जैसे कि टाइम इसका ए पार्ट देखो 6:15 ए एम। ए एम आपको पता है कि सुबह का टाइम होता है और पी एम दोपहर के 12 बजे के बाद का टाइम होता है। अब देखो इसमें दिया हुआ है 6:15 ए एम। इसको हमने आवर में कन्वर्ट करना है कि मैं आवर कितने हो गए 6:15 ए एम तक, दिन में आवर कितने हो गए। देखो अगर ए एम है तो हमने कुछ नहीं करना, सिर्फ यहाँ पे 1 डिजिट है तो इससे पहले हमने क्या लगा देना है, 0। अगर 2 डिजिट होते तो हमने कुछ नहीं करना, यहाँ पे 0 लगा के इस डॉट को खत्म कर देना है क्योंकि ये ए एम है। ठीक है, ये चेंज हो गया हमारा। इसका बी पार्ट देखो एक बार, जैसे कि इसमें पी एम आ गया बच्चों 5:45 पी एम, ये तो शाम का टाइम है, है ना। एक बार 12 बजने के बाद 5 बजे, है ना, 12 बजने के बाद जैसे देखो इसमें हम क्या करेंगे, अब 12 को ऐड कर देंगे। ये टाइम दिया हुआ है इसका B part 5:45 P M, P M है, ये देखो शाम का समय है तभी इसलिए पी एम लगे इस, और 12 ओ क्लॉक के बाद का टाइम है तो अब इसमें हम 12 क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, 12 आवर ऐड कर देंगे। ठीक है, 12 आवर्स। अब हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं बच्चों 05:45, जैसे हमने ऊपर आवर लिखा था ना, ऐसे इसमें ऐसे ऐड कर देंगे। ठीक है, आपको ऐड करना इजी हो जाएगा। 12 और 5 17 हो जाएंगे, 1745 ये बन जाएगा ना। अब हमने इसमें ये डॉट नहीं लगानी, ठीक है, हम सीधा लिख देंगे 745 आवर्स। ठीक है, इसका सी पार्ट देखो 10:30 ए एम, ए एम है, अब हमने इसमें कुछ नहीं करना, ऐसे के ऐसे ये दो डॉट हट जाएंगी और हमारा आंसर आ जाएगा। जैसे देखो 10:30 ए एम है, ए एम है तो हमने इसको कुछ चेंज नहीं करना, सिर्फ ये डॉट हटा के और ए एम की जगह पे हमने क्या लिख देना है, आवर्स। अब इसका डी पार्ट देखो 8:40 पी एम, अब देखो पी एम आ गया बच्चों, पी एम आ जाए तो इसमें 12 आवर ऐड कर देने क्योंकि 12 बजे के बाद का टाइम है। 8:40 पी एम ठीक है? तो हमने eight forty plus twelve add कर देना है। ट्वेल्व ट्वेल्व और एट कितना हो जाएगा? ट्वेंटी। मिनट तो है ही नहीं तो ये ऐसे का ऐसे रहेगा, ठीक है? ये हमारा आंसर आ जाएगा, ओके? अब इसका ई पार्ट देखो, twelve zero five A M, इसे हमने कुछ नहीं करना, ये दोनों डॉट हटा के सिर्फ आवर में हो जाएगा ये, ठीक है? आगे देखो F part, eleven thirty P M. अब इलेवन में ट्वेल्व ऐड कर देना है, इलेवन थर्टी को कुछ नहीं करना, इलेवन के अंदर ट्वेल्व ऐड कर देना है, क्या हो जाएगा? Twenty three, twenty three thirty hours, ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट हम देखो, convert the following time into twelve hour clock time. अब इसमें आवर्स में टाइम दिया गया है, इसको हमने ए एम और पी एम में कन्वर्ट करना है, और क्या बोलेंगे इसको? ट्वेल्व आवर क्लॉक टाइम। जैसे हमारे घर में बेटा घड़ी होती है, उसमें बारह बजे के बाद टाइम फिर एक दो आना शुरू हो जाता है ना, तो उसमें हमने इसको चेंज करना है कि ए एम है या पी एम है, ठीक है। फर्स्ट हम देखो zero two four zero hours, ये हमारा स्टेटमेंट है, जीरो टू फोर ये आवर्स दिए हुए हैं। अब इसमें किस में कन्वर्ट करना है? ए एम और पी एम में। अगर देखो जो ये है, ये होते हैं आवर, ये होते हैं मिनट। अगर एक मिनट की ट्वेल्व से कम है, ट्वेल्व से कम है तो हमने इसको ए एम कर देना है। जैसे इसको लिखेंगे हम जीरो टू ऐसे। अगर ये ट्वेल्व से ज़्यादा होता, मान लो यहाँ पे थर्टीन होता, फोर्टीन होता, तो ट्वेल्व क्या हो जाता? माइनस। जैसे कि देखो फर्स्ट हमने हमें ट्वेल्व ऐड किया था आवर बनाने के लिए, इसमें हम ट्वेल्व को अब माइनस करेंगे अगर ये ट्वेल्व से बड़ा नंबर है तो, ठीक है। इसका बी पार्ट देखो, जैसे टू थाउजेंड आवर, इसमें देखो आप, देखो मैंने कहा था कि ट्वेल्व से बड़ा हो तो ट्वेल्व माइनस कर देना, ये तो ट्वेंटी आ गया, तो ट्वेंटी तो ट्वेल्व से बड़ा है, तो हम क्या कर देंगे, इसमें से ट्वेल्व को माइनस कर देंगे, ठीक है, माइनस ट्वेल्व, इस ट्वेंटी में से माइनस करेंगे, ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व एट हो जाएगा। अगर जब हम माइनस करेंगे तो टाइम हो जाएगा पी एम, अगर जब हम माइनस नहीं करते तो टाइम होगा ए एम, जिसमें ट्वेल्व माइनस होगा पी एम, जिसमें ट्वेल्व माइनस नहीं होता वो ए एम। इसका सेकंड सी पार्ट देखो, जैसे जीरो जीरो फिफ्टीन आवर, तो इसमें माइनस नहीं होगा, ठीक है। अब डी पार्ट देखो, ट्वेंटी वन ट्वेंटी एट, ये भी ट्वेल्व से बड़ा है तो इसमें माइनस होगा और टाइम किसमें आएगा? पी एम में। ये है इलेवन फोर्टी आवर्स। अब इसमें ये ट्वेल्व से छोटा है तो हमारा टाइम क्या आ जाएगा? इलेवन आवर फोर्टी मिनट, मतलब कि इलेवन, इसका जैसे इलेवन फोर्टी है, देखो इलेवन फोर्टी आवर्स, माइनस नहीं करना ए एम ठीक है, क्योंकि ये ट्वेल्व से छोटा था, इसलिए eleven forty A M last part देखो सिक्सटीन फोर्टी फाइव आवर अब ये ट्वेल्व से बड़ा है तो हम इसमें क्या कर देंगे, ट्वेल्व को माइनस कर देंगे। माइनस करने पर आंसर किसमें आएगा हमारा, पी एम में। ठीक है, ये सारे पार्ट आपने अब फेयर नोटबुक पे बच्चों साफ और सुंदर राइटिंग में करना है सभी।